सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों आज हम विध्या की बारे में श्लूप के माध्यां से समझेंगे कैसे वेक्ति को विध्या प्राप्त नहीं होती उसके बारे में श्लूप के भावार्प से समझेंगे वजानेंगे मैं इश्लोग फिर्चे दोराऊंगी अलसस्य कुटो विध्या, अविधस्य कुटो धनम, अधनस्य कुटो मित्रम, अमित्रस्य कुटो सुखाँ आलस्य करने वाले को विध्या प्राप्त नहीं होती है जो बच्चा सोचता है, मैं आज का कारिक कल कर लूँगा, कल का कारिक परसो कर लूँगा तो वह अपने लक्ष में सफलता प्राप्त नहीं कर सकता वह अपनी लक्ष से दूर हटता चला जाता है क्योंकि उसकी जगह आलस्य ने ले ली है आलस्य सबसे बड़ा शत्रु है वह अपनी पढ़ाई को टालता है और जिसके टालने से वह कुछ सीख नहीं पाता कुछ क्रिया आत्मी कर पाता उसके मन में इच्छा जिग्यासा रूची की जगह आलस्य भर जाता है जो हमें अपने लक्ष से कौसों दूर कर देता है मनिश्य के शरीर में आलस्य स्थित होता है हमें उसे दूर भगाना चाहिए आलस्य को हमें अपने आप से दूर रखना चाहिए पर हम उसे अगर कोई भी कारे है हमारा और हम उसे टालते चले जाएंगे तो हम आलसी हो जाएंगे हम अपने लक्ष को प्राप्त नहीं कर पाएंगे और अपने हातों से समय को गवा देंगे अविधा सिर्फ कुतो धनम और जिसके पास विध्या नहीं उसके पास धन कहां अगर हम विध्या प्राप्त नहीं करेंगे ग्यान प्राप्त नहीं करेंगे हम कुछ सीखेंगे नहीं और हमें कुछ कुशल्ता नहीं आएगी किसी भी कारे को नहीं करेंगे तो धन की प्राप्ती भी नहीं होगी परिश्रम करने से ही धन प्राप्त होता है अधनस्य कुदों मित्रम और जिसके पास धन नहीं उसके पास मित्र कहाँ बच्चों हमें मित्र को अपने साथ रखना है अपने पास रखना है कि मित्र सुक दुख में हमारा साथ देता है सही कलब का के बारे में हमें बताता है मित्र का जीवन में बहुत भात्व है और धन नहीं होगा तो हमारे मित्र कहां से बनेंगे आप मित्र से पुतो सुखम और जिसके पास मित्र नहीं उसे सुख की प्राप्ति कैसे होगी धन होगा सुख सुविधाय होगी सुक्स्विधाय होंगी, मित्र होंगी, मित्र होगा तो हमें सुक्प्राप्त होगा मैं इस लोग फिर से दोराऊंगी इस लोक को हमें समझना है इसका भावार्थ हमें याद रखना है और इसे हमें कंटस्त करना है क्योंकि आलस सबसे बड़ा शक्त्र है आलस से विध्या, धन, मेत्र, सुख सबसे हमें दूर कर देगा जीवन को उच्छ लक्ष तक ले जाना है जीवन में कुछ बनना है कुछ प्राप्त करना है तो हमें आलस से को दूर भगाना होगा और अपने लक्ष को प्राप्त करके हमें आगे बढ़ना होगा